Hello viewers, स्वतंत्रता दिवस की आप सभी को ढेर सारी बधाई एवं शुभकामनाएँ। इसे सेलिब्रेट करना तो बनता है, लंबे समय के गुलामी के बाद हमें आज़ादी मिली थी, इसे सेलिब्रेट करेंगे मिठाई बनाकर। तो आज मैं बनाने वाली हूँ हमारे देश के झंडे तिरंगे की डिज़ाइन की बर्फ़ी। तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ बर्फ़ी।
हमारे देश के झंडे तिरंगे के डिज़ाइन के बर्फ़ी बनाएँगे, वो भी बहुत आसान तरीके से कोई भी बना लेगा। एक बाउल में चार चम्मच पीसी हुई चीनी डालेंगे। अब इसमें फ्रेश दूध की मलाई डालेंगे एक चम्मच। जिस चम्मच से चार चम्मच चीनी लेंगे उसी से एक चम्मच भर के मलाई डालेंगे और इस तरह से मिक्स करते जाएँगे। धीरे धीरे देखेंगे कि ये एकदम फ्लफी हो रहा है। लगभग दो से तीन मिनट फेंटने के बाद ये बिल्कुल माखन के जैसा दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, बिल्कुल माखन के जैसा दिख रहा है ना, ऐसा ही हमें चाहिए। अब इसे साइड में रखेंगे और गैस पे पैन चढ़ाएँगे। उसमें डालेंगे आधी छोटी कटोरी सूजी। सूजी की क्वांटिटी देखेंगे तो लगभग ये 25 ग्राम सूजी है। सूजी को हल्का कलर चेंज होने तक भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे सूजी भूनते हुए दो मिनट हो गया है। अब इसमें एक छोटी चम्मच घी डालेंगे और घी को सूजी में अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को लो कर लेंगे। घी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें एक कप दूध डालेंगे। फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ाएँगे। एकदम ड्राई होने तक सूजी को पका के तैयार करेंगे। सूजी अच्छे से पक गया है, एकदम ड्राई हो गया है। अब गैस को ऑफ़ करेंगे और दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए एक कटोरी काजू लिए हैं और एक कटोरी नारियल के बुरादा लिए हैं, दो हरी इलायची है। अब इसे पीसने के लिए काजू को सबसे पहले जार में डालेंगे और काजू को थोड़ा सा एक मिनट पल्स मोड पे चलाने के बाद नारियल का बुरादा डालेंगे और हरी इलायची के बीज को डालेंगे। अब इसे फिर से एक मिनट के लिए पल्स मोड पे पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इसका पाउडर जैसा बन गया है। अब इसे फेंटे हुए चीनी मलाई वाले बाउल में डालेंगे। अब इसमें डालेंगे लगभग डेढ़ कटोरी दूध पाउडर। अब यहाँ पे हमें गैस जलाने की कोई आवश्यकता नहीं है और हमारी बर्फ़ी बनके एकदम इंस्टेंट तैयार होने वाली है। तो चम्मच से इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये सारे सामग्री अच्छे से मिक्स हो गया, इसे साइड में रखेंगे और एक बड़ा प्लेट रखेंगे। उसमें जो सूजी का हमने डो बनाया था उसे रखेंगे और इसे हाथ से मसल मसल के अच्छे से चिकना करेंगे। सूजी डालने से हमारा बर्फ़ी दानेदार तैयार होगा, एकदम कलाकंद के जैसा। अब यहाँ पे सूजी अच्छे से चिकना हो गया है। अब इसमें जो मिक्सचर हमने रखे हुए थे, दूध पाउडर, काजू, नारियल बुरादा, चीनी और मलाई वाली, वो इसे वापस से इसमें डालेंगे सूजी वाले डो में और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक डो जैसा इसे हम बनाएँगे। देख सकते हैं यहाँ पे डो जैसा ये बन गया है। इसे बराबर बराबर तीन भाग में बांट लेंगे। तो इस तरह से हमने रख लिए हैं तीन भाग करके। दो को निकाल देंगे, अलग प्लेट में रखेंगे। और एक गोले में मैं ऑरेंज कलर डाल रही हूँ, food कलर एक पिंच डालेंगे। बिना कलर डाले तो हमारे तिरंगे के जैसा कलर आ नहीं पाएगा। तो, तो food कलर को मिलाएँगे और तिरंगे वाली लुक देंगे। तो यहाँ पे ऑरेंज कलर तैयार हो गया है, इसे अलग प्लेट में रखेंगे और दूसरे प्लेट में दूसरा भाग रखेंगे और इसमें डालेंगे ग्रीन कलर का food कलर एक पिंच और हाथ साफ करके ही ग्रीन कलर को फिर से इसमें हम डो में मिलाएँगे और इसे ग्रीन कलर का तैयार करेंगे। हाथ में थोड़ा सा चिपचिप होगा पर थोड़े से हाथ में घी लगा करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे एक भाग ग्रीन कलर का भी तैयार हो गया है। अब इसी प्लेट में ऑरेंज वाले डो को रख लेंगे। अब स्लैब पे बटर पेपर इस तरह से फैला के काट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा बड़ा बटर पेपर ले रही हूँ, तो इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा घी लगाकर चिकना कर लेंगे। तिरंगे जैसा डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले ऑरेंज कलर को इस तरह से लंबाई में करेंगे। तो इसकी लंबाई थोड़ा ज्यादा रखेंगे और लंबा करते जाएँगे और हाथ से दोनों बगल से इस तरह से दबाते हुए इसे चिकना करते जाएँगे। और यहाँ पे देखिए एक अच्छा सा लंबाई में रोल तैयार हुआ है और ऊपर से फ्लैट। तो इसी तरह से हम चपटा कर देंगे और दूसरे वाले को भी इसी तरह से बनाएँगे और बीच में व्हाइट कलर डालेंगे। तो इस तरह से व्हाइट कलर को भी चिकना कर लेंगे और इसके बाद ग्रीन वाला को भी सेम प्रोसेस से सेट कर देंगे। अब इसे आपस में चिपक जाए उसके लिए बटर पेपर को एकदम टाइटली पैक कर देंगे। तो इस तरह एकदम टाइट से बटर पेपर को पैक करेंगे। इसे हम फ्रिज में रखेंगे लगभग एक घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। फ्रिज में रखे हुए एक घंटा हो गया है, अब ये अच्छे से सेट हो गया है। अब इसकी बारी है सर्व करने की। तो इस तरह से खोलेंगे और इसे बर्फी के आकार में कट करेंगे। मैं इसे थोड़ा बड़ा बड़ा पीस में कट कर रही हूँ, पर अपनी मर्जी अपनी पसंद है, जैसा चाहे उस शेप में आप इसको काट सकते हैं, बड़ा भी और छोटे छोटे भी। किनारे के भाग को हटा लेंगे। मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितना स्मूथली टूट रहा है, एकदम मुंह में घुल जाने वाला बर्फी बन के तैयार हुआ है। अब आई सेलिब्रेट करने की बारी। स्वतंत्रता दिवस पे इस तरह से तिरंगे स्टाइल में मिठाई बनाएंगे, परिवार के साथ में, दोस्तों के साथ में सेलिब्रेट करेंगे। और इतना इंस्टेंट बनने वाला, मुंह में घुल जाने वाला मिठाई है, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है इस तरह से बनाएंगे तो। और देखिए कितना प्यारा कलर आया हमारे तिरंगे वाली मिठाई का। तो इंस्टेंट झटपट बनने वाली मिठाई बनाइए और हमें बताइए आपको कैसा लगा। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो के साथ। एक बार फिर से सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।